अमारी धर्ती पर बहुत से रेर और अद्भूत जानवर पाय जाते हैं जिन में से साप एक ऐसा जीव है जो हमेशा से ही डर के साथ साथ जिग्यासा का विशेवी बना रहा है अकेली साप की 3600 प्रजाती इस धर्ती पर पाई जाती है और पता नहीं कितनी और खोजनी बाकी है इन में से केवल 375 प्रजाती ऐसी है जो जहरीली है आप सभी इस खतरनाख जीव के बारे में बहुत कुछ जानते होंगे लेकिन आज के हिंदे काउंडाउन के इस वीडियो में हम इन सापों के बारे में बताने जा रहे हैं जो बहुत ही अवसाधारन अनोखी और दुरलब हैं जिनने आपने शायद आज तक देखा भी नहों और यकीन मानिए इनने देख कर यकीनन आपके होश उड़ जाएंगे Paradise Flying Snake सोचिये जब साप बिना पैर के जमीन पर इतनी तेज भाग लेते हैं और अगर उड़ने लगे तो क्या होगा सोचिये Flying Snake की कलपना किसी बुरे सपने या फिर किसी Hollywood फिल्म के तरह है लेकिन दक्षन पूरी एशिया के जंगलों में यह हकीकत में है हाम बोल चाल में लोग इसे Flying Snake के नाम से जानते हैं और इसका scientific name क्रिसो पेलिया है Flying Snake मलेशिया, इंडोनेशिया, फिलिपिन्स, आदी देशों के जंगलों में पाई जाते हैं लेकिन हकीकत यह है कि Paradise Flying Snake जैसे खतरलाख नाम के बावजूद यह वास्ता में उड़ नहीं सकते असल में यह ग्लाइडर है लेकिन देखने में ऐसा लगता है मानो उड़ रहे हूँ जब एक Flying Snake को एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर जाना होता है तो वो किनारे पर जाकर अपनी पसलियों को बाहर निकालते हुए अपने पेड़ को सिकूर लेते हैं और खुद को हावा में लॉंच कर देते हैं और फिर हावा में अपने शरीर को पतला वे समतल करके फैला लेते हैं जिससे की वो बहुत दूरी तक ग्लाइड कर सके वैसे ये Flying Snake उड़ने वाली गिलहरी के तुलना में ज्यादा बहतर ग्लाइडर है उड़ने वाली गिलहरी एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर 60 मीटर तक की दूरी तया कर सकती है वही Flying Snake 100 मीटर या उससे भी अधिक और जब ये हवा में होते हैं तो धीमे हो जाते हैं और सिर को बिलकुल हिलने नहीं देते हैं और सीधे रखते हैं जो उन्हें उड़ान के दौरान भेतर स्थिरता और कुछ हद तक मियंतरन प्रदान करती है Flying Snake जहरी ले होते हैं लेकिन घबराइए मत क्योंकि इनसानों के लिए खतरनाक नहीं है ये ज़्यादतर छिपकलियों और अन्य छूटे जानवरों को खाते हैं और अपना ज़्यादतर समय पेडों पर ही बिताते हैं Spider-Tailed Viper जैसा कि नाम सही मालूम पढ़ रहा है कि प्रकरती ने इसे इस तरह बनाया होगा पहले हो अपने शिकार को अपनी पूँच से आकरशित करता है और पास आने पर उसका शिकार कर लेता है Spider-Tailed Viper एक वाईपर प्रजाती ही है ये एक जहरीला साँप है 2001 तक इस वाईपर की पहचान गलत की जा रही थी जो कि 1968 में एक अमेरिकी अभ्यान के दोरान इरान से एकत्र किया गया था और शिकागो में फिल्ड म्यूजियम आफ नैचरल हिस्ट्री में जमा किया गया था और जिसे सुडो सेरेस परसिकस के रूप में पहचाना गया जिससे कि ये माना जा रहा था कि सांप का ऐसा दिखना जन्म दूश या बाडी में अबनॉर्मल गुरूथ के कारण हुआ होगा लेकिन कई दश्कों बाद एक ऐसा और सांप मिला जिसके नमूनों से इसकी विशेष्टा का खुलासा हुआ और वेग्यानिकों ने 2006 में आपचारिक रूप से जानवर को एक नई प्रचाती के रूप में वर्नित किया स्पाइडर टेल्ड वाइपर की अनूठी पूँच होती है जिसमें एक बल्ग जैसा कार होता है और उस पर इस तरह उभार निकले और लटके पड़े होते हैं कि वो उसे एक मकडी का रूप देते हैं और जब वो अपनी पूँच को गोल गोल इस तरह से घुमाते हैं तो ऐसे प्रतीत होता है जिसे कोई मकडी भटक रही हो और फिर शिकार जब मकडी के इस चलावे में आ जाता है तो वो खुद इस शिकार बन जाता है क्योंकि वे उस साप को देख नहीं पाता इसकी वज़े इनका रंग है जिससे असानी से पत्थरों में छिप जाते हैं बार्बाडोस थ्रेड स्नेक बारबर्डोस थ्रेट स्नेक सापों की सबसे छोटी प्रजाती है ये केरेबियन दीब बारबर्डोस पर पाया जाते हैं इस साप को पहले बार पैंसिलवीनिया स्टेज उनिवर्स्टी के बायॉलिजिस्ट स्टीफन ब्लेर हेजस ने 2008 में खोजा था जब अपने टीम के साथ सबसे छोटे फ्रॉग और लिजर्ड को ढूनने इस दूइक पर आये थे हेजस ने पने पतनी कारला के सम्मान में साप की इस नई प्रजाती का नया साइंटिफिक नेम दिया जो की सरी सरफ विज्ञान वेता और खोज अभ्यान टीम का हिस्सा थी बारबाडोस थ्रेड स्ने केवल 10.4 सेंटिमेटर यानि की 4.1 इंच की अधिक्तम लंबाई तक के हो सकते हैं और 0.6 ग्राम के आउसत वजन जितने हैं वैसे सरल शब्दों में बोले तो स्पेगेटी नूडल जितने चौड़े होते हैं दीमक और चींटी के लारवा इसके भुजन होते हैं इस्टन हॉगनो स्नेक इस सांप का ये नाम दरसल इसकी सूर जैसी नाक की वज़े से पढ़ा हॉगनो स्नेक नौर्थ अमेरिका में पाए जाते हैं ये रेतिली मिटी खेतों तटीयक शेतरों के साथ वुड्लेंड्स वाली जगह पसंद करते हैं इनका मूँ भी काफी चौड़ा होता है अब तक की दर्ज की गई इनकी लंबाई 116 सेंटिमेटर यानी 46 इंच है और रंग और पैटर्न कुछ भी हो सकता है अब इसकी उस आसकर लेवल एक्टिंग की बात करते हैं जिसके कारण इसे इस लिस्ट में शामिल किया गया ये मनिश्य के लिए हानिकारक नहीं है लेकिन जब कभी कोई इंसान या खत्रा इसे दिखता है तो कोबरा की तरह फन उठा लेता है और उसकी तरह ही जीब अंदर बाहर करने लगता है डसने की भी एक्टिंग करता है इससे भी बात नहीं बनती तो काटना शुरू कर देता है लेकिन दात नहीं गडाता लेकिन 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 इतने सही काम नहीं चला तो पीट के बल लेट कर मरने की एक्टिंग करने लगता है वैसे इसे लिस्ट में डालने का असल मकसद इनकी नाग नहीं बलकि इनकी दमदार एक्टिंग है जो कि इसे हकदार बनाती है अनोखे साप की लिस्ट में शामिल करने के लिए ब्लू कोरल स्नेक वैसे तो ये नाम इसको इसके सुन्दर चमकदार नीले रंग के कारण मिला है लेकिन धोखा मत खाईएगा ये किलर ओफ किलर्स के नाम से भी प्रसिद है ये अन्य जहरीले से जहरीले साप को भी चुटकियों मार सकता है ब्लू कोरल स्नेक में एक अनोखा प्रकार का जहर होता है जो अधिकार सापों के पास नहीं होता जहां दूसरे अधिकतर सापों में निरो टॉक्सिन होता है वही इसके जहर में साइटो टॉक्सिन होता है जिसका अब तक कोई अंटि वेनम भी नहीं मन पाया यहां तक इनके पास सबसे बड़ी जहर की पोटली होती है जी हाँ बेहद बड़ी जो कि इसके शरीर की लंबाई की एक चोथाई से भी अधिक लंबी होती है दूसरी और अधिकांश साप के जहर आपको धीमिगती से मारते हैं जबकि ब्लू कोरल्स ने दिखने में जितना सुनतर है उसके विप्रीद इसके जहर आपको सोचने का मौका भी नहीं देगा बिल्कुल कातिल हसीना की तरह है इसलिए इसे देखते ही तुरंत भागने में बलाई है ये 5-6 फूट लंबे हो सकते हैं ये टरेस्ट्रेल सांप ब्रुनई, इंडोनेशिय, मलीशिय, सिंगापूर, थाईलेंड और बरमा आधी में पाय जाता है जीप सांप ज्यादे तर इंडोनेशिय में पाय जाता है हलाकि कुछ करीबी रिष्टिदार अस्ट्रीलिया में भी पाय जाते हैं इसको ये नाम इसकी असामाने तोचा के कारण मिला इसकी चमडी बहुत जुर्डीदार धीली होती है जैसे किसी ने अपनी साइज से बड़े गबड़ पहन ली हो ये धाई मीटर तक लंबे हो सकते हैं एलिफंट ट्रंक स्नेक पूरी तरह से जलिये है और जमीन पर वेवारे के रूप से असहाई है क्योंकि इनके पेट पर जमीन के सापों की तरह स्केल नहीं होते जो रिइंगने में मदद करते हैं एलिफंट ट्रंक स्नेक, कैट फिश और इल जैसी मचली पर फीड करते हैं इनके पास जहर नहीं होता इसलिए शिकार को मारने के लिए ये जकडते हैं इसको लोग पैट की तरह पालना भी पसंद करते हैं भारत में स्पिटिंग करने वाले एक जीव के खास प्रजात ही पाय जाती है लेकिन अफरीका में भी कोबरा मूल की एक प्रजाती है जिसे रेड स्पिटिंग कोबरा कहते हैं ये मुख्य रूप से पूर्वे अफरीका में पाय जाते हैं रेड स्पिटिंग कोबरा तीज और सतरक साप होते हैं इनकी लंबाई 5 फूट तक हो सकती है इस प्रजाते के व्यस्क निशाचर होते हैं जबकि किशुर दिन के दौरान अधिक सक्रिय होते हैं व्यस्क साप दिन के दौरान दीमक के टीले पुरानी लकडी के लॉग, होल या फिर ग्राउंड के अंदर छिपना पसंद करते हैं जब कभी खत्रे का अभास होता है तो ये उठ खड़ा होता है और कोबरे की तरह फन पहला लेता है और हिस जैसी आवाज निकलता है इसके बावजूद अगर फिर भी लगता है कि खत्रा टलने वाला नहीं है तब जाकर मजबूरी में ये अपनी कीमती जहर की बोचार सामने वाले के मूँ पर कर देता है स्पिटिंग कोब्रा अपने रिष्टेदार किंग कोब्रा जितने जहरीले तो नहीं होते हैं लेकिन इनका साइडर टॉक्सिन जहर काफी खतरनाक होता है इसका जहर आपकी आँखों में चला गया तो आपको अंदा बना सकता है इन्हें दूर में छोटे होते हैं लंबाई में केवल 50-80 cm ये साप मैंडक और कीड़े खाते हैं इसलिए इनसानों के लिए कोई खतरा नहीं है कुल मिलाकर लगभग 30 प्रकार के गाटर स्नेक है लेकिन अब सवाल ये उठता है कि इसमें ऐसी कौन सी खास बात है फैक्ट ये है कि कैलिफो पर ब्लू स्ट्राइप्स होती है जो कि इसे इतना कलरफूल बना देती है कि इस सांप को नियोन सांप का निकनेम भी मिल गया इस खासियत के कारण भाउस से कलेक्टर्स इस से खुबसूरत सांप को अपने कलेक्शन में जोड़ना चाहते है रैन्बो बोवा इस सांप को स् सूरज की केरने पड़ती है वाकई में देखने में विश्वस नहीं है लेकिन असल में रैन्बो स्नेक के शरीर में होलोग्राफिक एफेक्ट है और यही वज़ाए कि यह लाइट रिफ्लेक्ट करता है टिम्टिमाता है चमकता है और एंदर धनुष के सभी रंग बिखेड सूरज की रोश्णी में छोड़ दें फिर देखना यह सांप दुनिया का सबसे सुंदर सांप है इस पाइनी बुश वाइपर असल में इस देखने में सांप और ड्रैगन का मिलाजिला रूप है यह सेंट्रल अफरीका के वर्शावनों में पाया जाने वाला चूटा सा सां जानकारी मौजूद नहीं है बस इतना मालूम है कि निरो टॉक्सिक होता है सौभागे से वाइपर आमतार पर मानो बस्तियों से दूर रहते हैं और इसलिए स्पाइनी बुश वाइपर का काटना बहुत दुरलब है वैसे रफ बाड़ी होने के वज़े से पेड़ों पर औ और किसी भी वर्टिकल चीजों पर आसानी से चड़ जाते हैं और अपने पूच के सहारे आसानी से पेड़ों से लटक भी जाते हैं अधिकांश बुश वाइपर हरे रंग के होते हैं और इसे इसके आसपास के वातावरण में छलावरण में मदद करते हैं ये सबी दुनिय कि सबसे अनोखे और अजीब साम थे लेकिन लिस्ट अभी भी बहुत लंबी है